प्रिय छात्रों, नमस्कार। एनसीईआरटी गणित कक्षा दसवीं में आपका स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली सात दशमलव तीन का प्रश्न क्रमांक एक हल करेंगे। तो आइए सबसे पहले प्रश्न पढ़ लेते हैं। इसमें दिया गया है, उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष निम्नलिखित हैं। तो यहाँ पर हमें दो प्रश्न दिए गए हैं, जिनमें हमें तीन शीर्ष दिए गए हैं। प्रत्येक प्रश्न में तीन शीर्ष दिए गए हैं और जिनके जिनके द्वारा एक त्रिभुज बनता है और उस त्रिभुज का हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो शीर्षों के माध्यम से त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने का जो सूत्र होता है वो कुछ इस प्रकार है। त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो x one bracket y two minus y three plus x two bracket y three minus y one plus x three bracket y one minus y two. ये फॉर्मूला थोड़ा सा आपको बड़ा सा लग रहा होगा और आप ये सोच रहे होंगे कि इसको याद कैसे किया जाए, लेकिन अगर हम थोड़ी कुछ बातों का ध्यान रखते हैं तो ये फॉर्मूला हम ट्रिक के माध्यम से बना सकते हैं। आइए देखते हैं कैसे। तो इसके लिए हम यहाँ पर रफ पेपर में समझ लेते हैं। सबसे पहले हम एक बटे दो ज्यों का त्यों लिखेंगे। इसके बाद यदि x1 यहाँ से स्टार्ट होता है x1 से, तो वन के बाद टू और थ्री आता है, इसलिए बाई टू और बाई थ्री कर देना है सिंपली। इसके बाद x1 हो गया है। अब यदि हम x2 लिखें तो टू के बाद क्या आता है, तो थ्री और वन, क्योंकि हमें वन टू थ्री इसकी साइकिल रखना है, इसमें फोर नहीं लाना है, फोर नहीं लाना है। तो वन टू थ्री से यदि स्टार्ट किया तो वन था तो टू थ्री आ गया, टू है तो क्या आएगा थ्री और वन, इस तरीके से। और इसके बाद यदि हम एक्स थ्री लिखते हैं तो थ्री के बाद क्या आता है, तो आंसर है, यदि हम देखें थ्री के बाद क्या बचता है, वन और टू, वन और टू, तो यहाँ पे आएगा y one minus y two, और ये हमने क्लोज कर दिया। तो फॉर्मूला बनाना बड़ा ही आसान है। एक्स वन से शुरू किया है तो टू और थ्री करेंगे, टू से शुरू किया है तो थ्री और वन करेंगे, क्योंकि टू के बाद आएगा थ्री वन, और यदि थ्री से स्टार्ट किया है तो वन और टू करेंगे, इस तरीके से। तो ये आप समझ गए होंगे। इसके बाद फॉर्मूला आप जिस तरीके से भी याद कर सकते हैं, फिर आप अपनी ट्रिक भी बना सकते हैं। ये फॉर्मूला लेकिन किसी भी हालत में याद होना चाहिए, क्योंकि बिना इस फॉर्मूले के आप ये वाले प्रश्न हल नहीं कर पाएंगे और त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात नहीं कर पाएंगे। तो आप किसी भी तरीके से इनको याद कीजिए। इसके बाद हम लोग पहला प्रश्न लेते हैं। तो यहाँ पर हमें दो प्रश्न दिए गए हैं, पहला और दूसरा। इसमें से हम ये पहला प्रश्न ले लेते हैं। तो चलिए दो तीन माइनस एक जीरो दो माइनस चार जो हमें दिया गया है, इसकी सहायता से हम त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं। तो ये पहला प्रश्न है और इसमें हम इसे ए और इसे बी और इसे सी मान लेते हैं। तो हम त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो हमने इसे ए बी सी मान लिया है। अब इसके बाद ये त्रिभुज का क्षेत्रफल हम लगाएंगे, लेकिन त्रिभुज के क्षेत्रफल में हमें x one y two y three x two x three ये सब हमें चाहिए है, इसलिए हम यहाँ पर x one x two y one y two ये निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे ये है एक्स वन बाई वन, ये है एक्स टू बाई टू और ये है एक्स थ्री बाई थ्री। चलिए इसको लिख लेते हैं।
यहाँ एक्स वन कितना है? दो, वाई वन कितना है? तीन। इसके बाद एक्स टू कितना है? तो ये है माइनस वन और बाई टू कितना है? ये है ज़ीरो। ये यहाँ पर दरअसल माइनस चार है तो थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग करेक्ट करेंगे ये question में, नहीं तो मिस्टेक हो जाएगा और सही आंसर नहीं आएगा। तो ये देखिए माइनस चार यहाँ पे। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक्स थ्री कितना है? तो एक्स थ्री आपको दिया गया है दो और बाई थ्री कितना दिया गया है? तो ये दिया गया है माइनस चार। तो ये यहाँ पे आपको सही कर लेना है और माइनस चार यहाँ पे दिया गया है, आप किताब से मिला सकते हैं। चलिए इसके बाद हम x one by one, x two by two और एक्स थ्री बाई थ्री निकालने के बाद त्रिभुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला लगा देते हैं। तो हम लिखेंगे त्रिभुज का क्षेत्रफल, और चूंकि त्रिभुज हम ए बी सी का क्षेत्रफल निकाल रहे हैं इसलिए इस तरीके से हम त्रिभुज बना लेंगे साइड से, और अंदर का एरिया हमें ये क्षेत्रफल निकालना है। तो हमने ए बी सी के निर्देशांक दे दिए हैं और आप चाहें तो इसे एग्जाम में और अच्छे अंक लाने के लिए आप यहाँ पर साइड में ये वाला चित्र भी बना सकते हैं। चलिए अब हम लोग लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, यहाँ से लिखते हैं। और चूंकि फॉर्मूला थोड़ा बड़ा है इसलिए यहाँ से लिखेंगे एक बटे दो और एक्स वन जब वन हो गया है तो बाई टू और बाई थ्री अंदर आ जाएगा। इसके बाद हम लिखेंगे एक्स टू, तो टू हो गया है इसलिए थ्री और वन अंदर आ जाएगा, क्रम से लिखना है। इसके बाद एक्स थ्री, तो थ्री के बाद क्या आता है वन और टू, तो वन और टू अंदर आ जाएगा। ये है त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल। अब इसमें हमें मान रखते जाना है, तो बराबर के नीचे बराबर एक बटे दो एक्स वन, एक्स वन की वैल्यू कितनी है दो, तो यहाँ पे रखेंगे दो, bracket by two, by two कितना है जीरो, तो यहाँ पे रखेंगे जीरो, माइनस बाई थ्री कितना है माइनस चार, लेकिन माइनस पहले से लगा है तो ये प्लस चार हो जाएगा। इसके बाद एक्स टू, एक्स टू है माइनस वन, तो यहाँ पे प्लस लगा है लेकिन एक्स टू आ जाएगा माइनस वन, तो पहले से माइनस हो जाएगा। बाई थ्री कितना है, बाई थ्री माइनस चार है, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं माइनस चार, माइनस यहाँ पे है और बाई वन कितना है, बाई वन है तीन, आप देख सकते हैं, तो माइनस तीन आ जाएगा। प्लस एक्स थ्री कितना है, ये देखिए एक्स थ्री दो है तो यहाँ पे दो आ जाएगा, और बाई वन जो है वो तीन है, माइनस बाई टू कितना है जीरो, तो यहाँ पे हम जीरो लिख देंगे और ये इसको बंद कर देंगे। आगे बढ़ते हैं, बराबर के नीचे बराबर एक बटे दो, दो ब्रैकेट में चार प्लस जीरो जुड़ेगा तो चार ही आएगा, माइनस वन ज्यों का त्यों, माइनस चार और माइनस तीन माइनस सात हो जाएगा, प्लस दो, तीन में से जीरो जाएंगे तो क्या आएगा, तीन ही आएगा। इसके बाद यहाँ पे एक बटे दो ज्यों का त्यों, चार दूनी आठ, माइनस माइनस प्लस सात एकम सात, प्लस तीन दूनी छः। इसको आगे बढ़ाएंगे तो एक बटे दो, आठ और सात पंद्रह, पंद्रह और छः और जोड़ लेंगे तो इक्कीस आएगा। तो यहाँ पर इक्कीस और यहाँ पर क्लोज कर देते हैं। तो इसके आगे जब सॉल्व करेंगे तो आएगा इक्कीस बटे दो और क्षेत्रफल है इसलिए वर्ग इकाई में। तो इस तरीके से आपको सॉल्व कर लेना है। आप चाहें तो इसे नोट भी कर सकते हैं और इसके लिए आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, ये और ये। तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। Thank you.